चलिए, नमस्कार, sm news में आपका स्वागत है। आज हम लोग हैं बुद्धा पार्क के अंदर और हमारे यहाँ पे मुलाकात हो रही है प्रोफेसर रतन लाल जी के साथ। प्रोफेसर रतन लाल जी, पहले तो आपका हमारे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है।
शुक्रिया शुक्रिया।
रतन लाल जी, एक बात बताइए, अभी बहन कुमारी mayawati की जो बीएसपी की सुप्रीमो है, बहन कुमारी mayawati के ऊपर एक मूर्तियों का विवाद आया है और उसमें कहा गया है कि जो पैसा बहन कुमारी mayawati ने लगाया है मूर्तियों के ऊपर वो उनको देना पड़ेगा। तो इसके ऊपर आप क्या बोलते हैं, क्या राय है आपकी, वो बताएं।
देखिए, आधिकारिक रूप से तो बीएसपी के जो प्रवक्ता होंगे वो इस पे बेहतर बात रखेंगे, जो चाहे बहन जी की तरफ से ऑफिशियल स्टेटमेंट ही आएगा, आया भी होगा लेकिन एक सामाजिक एक्टिविस्ट होने के नाते, एक सामाजिक कार्यकर्ता होने के नाते मैं ये ज़रूर कहूँगा कि कोर्ट कई बार जो है ना वो अटपटा तरह का निर्णय देता है वो चाहे एस सी एस टी के, के मसले पे, चाहे रोस्टर के मसले पे देख लीजिए, अनकॉन्स्टिट्यूशनल दस परसेंट रिजर्वेशन आया है, इस पे कोर्ट ने अभी कोई स्टे नहीं लगाया, जबकि सुप्रीम कोर्ट के संविधान पीठ का है कि पचास परसेंट से ज़्यादा आरक्षण नहीं हो सकता है।
जी। जी। जी।
तो पिछले हाल के दिनों में देखा गया नहीं, कोर्ट जो है ना वो जो कॉन्स्टिट्यूशन का मैंडेट है, समझ गए, उसको लागू करने के बजाय, उसको देखने के बजाय, उसका कस्टोडियन बनने के बजाय उल्टे पुल्टे निर्णय देती है।
जी।
अब बहन जी का क्या कैसे मामला है, अब हटाइए, अगर मूर्ति की ही बात है तो इस देश में पब्लिक फंड से यही पहली मूर्ति थोड़ी लगी है।
जी। जी।
अभी अभी प्रधानमंत्री जी ने ढिंडोरा पीटा है, तो सुप्रीम कोर्ट को उसको भी संज्ञान में लेना चाहिए था। और सबसे महत्वपूर्ण बात मैं कहना चाह रहा हूँ कि ये हम संविधान से चलता है, लोकशाही है हमारे देश में और संविधान हमारे पास है। और सुप्रीम कोर्ट को ये पूछना चाहिए था राजस्थान हाई कोर्ट से, ये कोर्ट परिसर में मनु की मूर्ति क्यों लगी हुई है?
जी।
ये तो पैराडॉक्स है ना कि संविधान और मनु स्मृति में अंतर्विरोध है, दोनों अपोजिट साइड है। तो जब कोर्ट परिसर में मनु की मूर्ति लग, लगी हो तो न्यायालय किस तरीके से काम कर रहा होगा, ये बात समझने की है, समझ गए। तो इसमें सीधा सीधा न्यायालय भी कोई निष्पक्ष नहीं है और जो न्यायाधीश का काम नहीं होता है वो आप show me your face, I will show you the rules. वही नहीं, कई मुकदमे हमने लड़े हैं तो हमें पता है कि जो कैसे निर्णय होते हैं और कैसे मारो मत भागो, मारो मत भागो, हाँ, तो ये सब चलता रहता है।
जी,
लेकिन इसमें थोड़ा सा और विवेकपूर्ण जो है इस पर चर्चा होनी चाहिए थी और वो कैबिनेट का फैसला था और लगी है तो पहले और जगह लगी, उनका भी पहले उनके पहले भी जो लगी उनका भी डिटेल्स मंगवा लेना, किसने रोका है जो कोर्ट को।
रतन लाल जी, एक बात बताइए, जो भी सरकार होती हैं वो दूसरे की मूर्तियों की जांच करवाने लग रही हैं, तो यानी कि आने वाले टाइम के अंदर अगर बीजेपी गवर्नमेंट बदलती है तो सरदार पटेल की मूर्ति की भी जाँच हो सकती है क्या?
<laughs> कोर्ट नहीं करेगी ना कोर्ट के नज़र में तो एस सी एस टी जो है लगता है कि इनका दफन कर दें हम पॉलिटिकल क्लास अभी जो पूरा सामाजिक न्याय की जो पूरी धारा है बहुत ही संकट के दौर से गुजर रहा है।
जी। जी। जी।
कोर्ट के तरफ से भी प्रहार हो रहा है और पॉलिटिकल क्लास भी मौन है कि जो जनऊ आरक्षण पर दस परसेंट आरक्षण पे जो जिन लोगों ने मेज थपथपाए एस सी एस सबको मैं कह रहा हूँ मैं मैं स्वागत सब लोग कर रहे थे अपना जो संवैधानिक आरक्षण वो तो पूरा हुआ नहीं सत्तर साल में, तो उसमें तो कभी मेज नहीं थपथपाए, उसमें तो कभी धरना पे नहीं बैठे।
जी। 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 जी।
मैं तो शुक्रिया अदा करना चाह रहा हूँ वैसे मनोज झा, ओवैसी साहब और जो और मुस्लिम सांसद थे और डी एम, जिन्होंने खुल के स्टैंड लिया कि ये गैर संवैधानिक है और इसके खिलाफ हम हैं, तो बाकी सब तो मेज ही थपथपा रहे थे। तो ये बड़ा अजीब दौर से हम लोग गुजर रहे हैं, हमारे संवैधानिक हक मारे जा रहे हैं। ओ बी सी का एक भी प्रोफेसर नहीं है सेंट्रल यूनिवर्सिटी में। यूनिवर्सिटी में जब पढ़ाने की बारी आई तो रोस्टर का रार मचाया हुआ है, इस पे हमारा नेता लोग चुप है, तो नेता का भी प्रहार हमें झेलना पड़ रहा है। अरे हम लोग सड़क पर उतरे हैं तब अभी जाके संसद गरमाया है। आपने देखा वो दो तीन प्रोग्राम जंतर मंतर पे, तो पॉलिटिकल क्लास को भी मेरी हमारी जो ज़रूरतें हैं, आकांक्षाएं हैं, उसको नहीं समझ में आ रही है। तो आप किस बात का पूरे जो है S C S T O B C का और वंचित जमात की राजनीति कर रहे हैं? जब हमारे हित हितों की रक्षा आप नहीं कर पाएंगे तो सवाल तो आप पे भी उठेंगे। तो यहाँ भी हो रहा है। कोर्ट तो अपने उल्टे, कोर्ट को तो वोट मांगना नहीं है, न्यायालय को तो वोट मांगना नहीं है, कॉन्स्टिट्यूशन के मैंडेट को भी नहीं समझ पाके और इस तरह के निर्णय दे, देना ये दुर्भाग्यपूर्ण है।